पीपल एंड हिस्ट्री के लेटेस बाइग्रफी अलर्ट के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ये दास्ता है एक बड़े ही हुनर्बंद अभिनेता की जिसने विधिवत प्रशिक्षन लिया अभिनेका टेलिविजन पे नजर आये स्टेज पर भी और सिनेमा के सूपर स्टार्स के साथ भी नाम है जिनका राजपाल यादव इनका जन्म हुआ 16 मार्च सन 1971 में हाला कि नोने शुरुवात नेगटिव कारेक्टर्स के साथ की थी लेकिन इनके कॉमिक करदार ज़्यादा पसंद किये गए इनके माबाब चाहते थे कि एक डॉक्टर बने लेहाज़ा ये साइन स्ट्रीम में दाखिल हो गए पर इन्हें एक्सपेरिमेंट्स करना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता था इन्हें लगा ये एक मिडियोकर ही बने रहेंगे तो बाद में ये आर्ट्स स्ट्रीम में आ गए ग्यारवी और बारवी के पढ़ाई तो शाहजापूर की ओर्डिनेंस क्लोधिंग फैक्टरी से की जहां की प्रवेश परिक्षा में तकरीबन तीन से चार अजार लड़के बैठते रहे और उनमें से सिर्फ 30-35 लोगों को ही चुना जाता था यदि राजपाल जादव अभी नेतना होते तो शाहजापूर के ओर्डिनेंस क्लोधिंग फैक्टरी में ये काम कर रहे होते इन्होंने रोहिलखन युनिवरस्री से राजनेती शास्त्र, समाट शास्त्र, हिंदी और समाने हिंदी लिटरेचर में बिये किया इसे दोरान ये थेटर से भी जुड़ चुके थे अभी ये लखनों के भारते इंद्यू नाट्ट अकैडमी में नहीं पहुंचे थे उससे पहले शाहजापूर के ही एक थेटर ग्रूप, कोरेनेशन आर्ट थेटर ग्रूप के साथ ही जुड़ गए वहाँ पर इंद्यू नाट्ट अकैडमी लखनों पहुंचे सन 1992 से लिखकर सन 1994 तक इन्हों ने वहाँ पर डिप्लोमा कोर्स कम्प्लीट किया उसके फॉरण बाद इनका मन नहीं भरा था तो पहुंच गया ये नाशनल स्कूल अब ड्रामा में वहाँ पर भी अभिने का प्रशिक्षन लिया, खुब अनुभव अर्जित किया और सन 1997 में मुंबई की तरफ रोख किया ये दूरदर्शन के टेलविजिन सीरियल मुंगेरी के भाई नौरंगी लाल में नजर आए बहुत वक्त पहले दूरदर्शन पर ही एक सीरियल आया करता था मुंगेरी लाल के हसीन सपने उसी का सीक्विल बना मुंगेरी के भाई नौरंगी लाल फिल्म जंगल में इन्होंने एक नेगटिव करदार ने भाया वो रोल सभी को पसंद आया और इन्हें सेंस्वी स्क्रीन बेस्ट टक्टर अवार्ट से नवाजा गया इन नेगटिव रोल काटिगरी उसके बाद ये नजर आए मैं मादुर दिक्षित बनना चाहती हूँ वक्त दर रेस अगेंस टाइम चुप चुप के गरम मसाला फिर हिरा फिरी ढोल वगएरा वगएरा इनका बेवा हुआ राधायादव से शादी से ने दो बच्चे हुए उसके आगमल से पूरे घर में बहुत रहुनक है और पूरा परिवार बहुत खुश है और बहुत उपरवाले शुक्र गुजार हूँ इन्होंने सूपर स्टार्डन देखा, थेटर का दौर देखा और टेलिविजन पर किस्तना का भिने करना चाहिए यह अनुभव बे नहीं मिला लेकिन साथी साथ सन 2013 में वो वक्त भी आया जब इन्हें कोट कचेरी के चक्कल लगाने पड़े यह बात अजब है कि अंधेर नगरी चौपट राजा इस नाटक से इन्हें बड़ी मकबूलेत हासिल हुई मुझे बड़ा अच्छा लगा और मैंने कहानी कि मुझे उनके साथ काम करके खूब मज़ा आया बहां से प्रेड़ना लेकर यह भारते अंधियू नाट्टे अकाडमी पहुँचे फिर एनेजडी पहुँचे और फिल्मों में इन्होंने बड़े बड़े सूपरस्टार्स के साथ काम किया चाहे वह मताब बच्चन रहे कि अक्षय कुमार यह लीक से हट के फिल्मों में भी नज़र आए जैसे की मैं मेरी पतनी और वो और दूसरी तरफ वक्ध ररेस अगेंस टाइम चुप चुप के गरम मसाला इस तरह की कमोशल फिल्मों में भी यकिनन बड़े उतार चड़ा भरा इनका जीवन रहा है भारतिय कला के इतिहास में राजपल जादव जैसा अभी नेता ना ही कोई था और ना ही कोई और होगा महान प्रतिवाओं के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल और हिस्ट्री और हिस्ट्री